Hello friends, welcome back to my channel Abroad Jobs Guide. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को cook, assistant cook, kitchen helper की इंटरव्यू में कौन सा कौन सा सवाल पूछा जाता है सबसे ज़्यादा, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप मत करके फुल देखिए, तो आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा आपको क्या-क्या क्वेश्चन पूछने वाला है, तो आप अच्छी तरह से आंसर भी दे सकते हो। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन आपको इंटरव्यू में पूछा जाता है वो है tell me about yourself. जब आप पहली इंटरव्यू में जा रहे हो as a cook, as a kitchen helper, as a commis, तो आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो tell me about yourself को आंसर आपको कैसे देना है, इस वीडियो में मैं आपको दो तीन पॉइंट्स बताऊंगा, वो पॉइंट्स आपको ये आंसर में मेंशन करना है। अगर आपको tell me about yourself का ब्रीफली जानना है, मतलब बहुत, अ, डिटेल्स में आपको जानना है, तो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा वीडियो का, उधर जाके आप personally tell me about yourself में कैसे आपको रिप्लाई देना है आप देख सकते हो। इस वीडियो में मैं जस्ट दो तीन पॉइंट्स बताऊंगा जो आपको मेंशन करना है। सबसे पहले आपको बताना पड़ेगा आपका नाम, फुल नेम, आपका क्वालिफिकेशन, आपका एक्सपीरियंस, आपका एडुकेशन, आपका फैमिली डिटेल्स और आपका हॉबी आपको बताना पड़ेगा एक एक करके। लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा आपका जो आंसर होगा वो ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए, आपका आंसर प्रॉपर होना चाहिए। क्योंकि tell me about yourself एक ऐसी क्वेश्चन है जिसके थ्रू आपका पर्सनालिटी डिपेंड करता है, क्योंकि ये एक फर्स्ट इंप्रेशन होता है। अगर आपका answer tell me about yourself में अच्छा हो गया तो आपका इंटरव्यू में 70% पास होने का चांसेस रहता है। तो आपको इस तरह से आंसर देना है जो इंटरव्यूअर के सामने आपका इंप्रेशन अच्छा हो। Next question, what is personal hygiene. देखो फ्रेंड्स, अगर आप किसी होटल में as a commis, kitchen helper, अगर कुक में जा रहे हो तो आपको पर्सनल हाइजीन के बारे में प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। पर्सनल हाइजीन क्या है, कैसे आपको रिप्लाई करना है, वो स्क्रीन में आप लोग देख रहे हो। Personal hygiene is an individual practice to keep the cleanness of his all parts of body and clothes, which can help prevent disease transmission and create one good aesthetic condition. देखो फ्रेंड्स, पहले आपको ऐसे बोलना है पर्सनल हाइजीन के बारे में, पर्सनल हाइजीन का डेफिनेशन देना है। इसके बाद आपको दो तीन चार एग्जाम्पल भी देना है पर्सनल हाइजीन के बारे में। जैसे हो गया आपका डेली नहाना हो गया, शेविंग करना हो गया, आपका नाखून काटना हो गया, आपका ब्रश करना हो गया। ऐसे करके आपको दो तीन चार एग्जाम्पल भी देना है इंटरव्यूअर को पर्सनल हाइजीन के बारे में। देखो फ्रेंड्स, अगर आप इंटरव्यू में जा रहे हो as a commis, cook, kitchen helper, किसी भी प्रोडक्शन में आप लोग जा रहे हो तो आप लोगों को पर्सनल हाइजीन 90% पूछता है, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। पर्सनल हाइजीन आपको प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आपको ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, तो इसके बारे में आपको प्रॉपर नॉलेज होना। Next question, what is called cross contamination. देखो फ्रेंड्स, क्रॉस कॉन्टामिनेशन बहुत एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। अगर आप इंटरव्यू फेस कर रहे हो तो ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर आप किस तरह से दे सकते हो, आप लोग स्क्रीन में भी दे सकते हो, आप लोग स्क्रीनशॉट भी कर सकते हो, क्योंकि आपको बाद में पढ़ना होगा। Cross contamination is the physical movement और transfer of harmful bacteria from one person to object और प्लेस टू अनदर। तो इसका मतलब क्या है, मतलब क्रॉस कॉन्टेमिनेशन क्या है, इसका मतलब क्या है? मतलब है cross contamination is the physical movement और transfer of harmful bacteria from one person to object. मतलब क्रॉस कॉन्टेमिनेशन जो है, ये बैक्टीरिया जो होता है वो बैक्टीरिया को एक जगह से दूसरी जगह जो ट्रांसफ़र होता है इसको क्रॉस कॉन्टेमिनेशन बोलता है। लेकिन ये ट्रांसफ़र कैसे होता है एक जगह से दूसरी जगह? इसके ट्रांसफ़र होने के लिए फिजिकल मूवमेंट भी होता है, मतलब हम लोगों के ज़रिए, मतलब आप, आप किसी नाइफ का यूज़ कर रहे हो किसी जगह पे। Next question, what is called danger zone. देखो फ्रेंड्स, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डेंजर जोन क्या है, तो इसका रिप्लाई आप किस तरह से दे सकते हो। डेंजर जोन बेसिकली एक टेम्परेचर जो 5 डिग्री से 63 डिग्री का अंदर सेल्सियस के अंदर आता है। तो 5 डिग्री सेल्सियस से 63 डिग्री सेल्सियस तक जो टेम्परेचर होता है इसको डेंजर जोन बोला जाता है। क्यों इसको डेंजर जोन बोला जाता है? डेंजर जोन इसलिए बोला जाता है, इस टेम्परेचर में बैक्टीरिया का जो ग्रोथ होता है बहुत रिपीटेडली, मतलब बहुत जल्दी होता है बैक्टीरिया का ग्रोथ इस टेम्परेचर में, इसलिए इसको डेंजर जोन बोला जाता है। बैक्टीरिया का ग्रोथ के लिए इसको डेंजर जोन बोला जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो आकर आपको इंफॉर्मेटिव लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दो, और चैनल में अगर न्यू हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। And thanks for watching.